हलो दोस्तों नमस्का आपका स्वागत करती हूँ डीन पेंटिया में इस वक्त की दस बड़ी खबरों से महाँ आपको रूबरू कराएंगे तो आज़े शुरुवात करते हैं खबरों का सिलसिला प्रिधान मंतुरी नरेंद्र मोधी ने गुरुवार को हल्दवानी के MB International College में उत्राखंड को साढ़े 17 करोड के विकास परियोजनाओं की सौगाती है प्रिधान सभा को संबोधित करते हुए PM मोधी ने बिना विपक्ष के किसी नेता का नाम लिए जम कर हमला बोला है प्रिधान सभा चुनाओं की तैयारियों की सिमिक्षा के लिए राज़ानी लखनव आये मुख्य निर्वाचन आयोक्ति यानी CEC सुशिल चंद्रा ने बताया है कि UP में सही समय पर चुनाओं होंगे सभी राज़ीतिक दल कोविट प्रोटोकॉल का पालन करते हुए समय पर चुनाओं संपन कराना चाहते है अगले साल पांच राज़ों में विधान सभा चुनाओं होने हैं चुनाओं को लेकर कॉंग्रिस ने भी कमर कसली है कॉंग्रिस नेतर राहुल गांधी पंजाव और गोवा में राली करेंगे हाला कि राहुल गांधी नीजी दोरे पर विदेश याद्रा पर चले गए है किर्थी किसान यून्यन ने आने वाले पंजाव विधान सभा में ना उतरने का फैसला किया है संगठन ने साथ ही संजुक्त समाज मोर्शा बना कर चुनाओ लड़ने वाले किसान संगठनों से भी अपील की है कि वो संजुक्त किसान मोर्शा की एकता को बनाई रखने के लिए चुनाओं में ना उत्रे उन्होंने कहा है कि संघर्ष के जर्य ही अभी तक संघठन ने तीन क्रिशी कानुनों को वापस लेने जैसे लड़ाई जीती है इसे बढ़करार रखा जाए राजीब चौक मेट्रो स्टेशन से गुरुवार रात नौ बजे से यात्री बाहर नहीं निकल सकेंगे स्टेशन से आकरी ट्रेन के छूटने तक यात्रियों को प्रवेश की अनुमती होगी दिली मेट्रो रेल कॉर्परेशन ने जानकारी देते हुए बताया है कि राजीब गांधी मेट्रो स्टेशन राजधानी का सबसे व्यस्त यानी बीजी स्टेशन है और यहां हर समय रहती है नए साल पर मेट्रो स्टेशन से करनाट प्लेस की और जादा भिड़ रहती है करनाटक पुलीस ने हाल ही में हुई एक महिला की हत्या की गुथी को सुलझा लिया है पुलीस ने इस मामले में साथ आरोपियों को गिरफटार कर लिया है आरोपियों में मृतिका का प अगले तीन से चार दिनों के दौरान उत्तर परश्मी भारत और मध्य प्रदेश में शीत लहर से गंभिर शीत लहर की स्थिती बनी हुई है पाकस्तान के आतंगवाद निरोधी विभाग यानी CTD ने दावा किया है कि उसने उत्तर परश्मी खेबर पुख्तु नखवा प्रांत में इसलामेक स्टेट खुरासान यानी आईस के आतंगवाद के नेटवर्क को नश्ट कर दिया है पाकस्तानी अखवार दान की रिपोर्ट के मुताबिक पाकस्तान के एक शिर से CTD अधिकारी ने बुधवार को पिशावर में एक सम्वादाता सम्मेलन में कहा है कि आईस एके ने इस साल मई के बाद से खेबर पक्तो नखवा प्रांत में सक्रिय होना शुरू कर दिया था देखी जा रही है देश में आप तक कुल 12,94,861 करोना के कुल मामलों की पुष्टी हुई है भारत के और से फ्रांस से राफेल विमानों की खरीद के जवाब में पाकस्तान ने चीन से 25 जे 10 सी लड़ाकों विमान की खरीद की है पाकस्तान के आंतरीक मंत्री शेख रशीद एहमद ने बुधवार को यह जानकारी दी है अपने ग्रीन नगर रावल पिंडी में पत्रकारों से बाचित में शेख रशीद ने बताया है कि चीन से खरीदे गय यह विमान 23 मार्च को पाकस्तान दिवस समहरों में शामिल होंगे खबरों के और जानकारी के लिए देखते रहे ये डिन पिंडिया तब तक के लिए नमस्कार